हे बच्चों, मैं हूं अभिनव कुमार, आप मुझे देख रहे हैं clearcept tutorials पर। सो लास्ट क्लास में हम लोगों ने nucleotide, nucleoside ये सब के बारे में देखा था कि आखिर में कैसे बनता है, ठीक है। तो आ, उसके कंपोनेंट्स देखे थे, ठीक है, कि भैया कौन कौन से कंपोनेंट है और उसके स्ट्रक्चर समझे थे। मतलब सबसे पहला हमने लिया था कि sugar कैसे बनता है, ठीक है। sugar में दो sugar थे, राइबोज और डीऑक्सी राइबोज। फिर हमने देखा था कि nitrogenous bases कितने टाइप के हैं, तो प्यूरिन्स और पायरिमिडीन्स। प्यूरिन्स में एडेनिन और ग्वानिन देखा था और पायरिमिडीन्स में हमने तीन देखे थे, कट कट से याद करवाया था, साइटोसिन, यूरासिल और थाइमिन, ठीक है। और फिर हमने देखा था phosphate, ठीक है, phosphate और फॉस्फोरिक एसिड को डिफ्रेंशिएट थोड़ा सा किया था, ठीक है। अब जरा उसी को आगे बढ़ाते हुए हम थोड़ी आगे की चीज़ें देखते हैं। चलो, तो एकदम नोट्स वोट्स बनाते रहना, कॉपी पेन उठा लो एकदम और ध्यान से पूरे वीडियो को शिद्दत से देखना बच्चों, ठीक है। तो आ जाओ, देखो अगर आ, हम देखें प्यूरिन्स की बात करते हैं, है ना, प्यूरिन्स की, तो प्यूरिन्स जो होता है अपना कितना रिंग होता है इसमें, डबल रिंग, दो रिंग होते हैं, तो ये डबल रिंग होता है। कितने मेंबर की रिंग बनती है बेटा, ये नाइन मेंबर की रिंग बनती है, है ना, ओके, नाइन मेंबर की रिंग बनती है। तो अगर मुझे मान लो शॉर्ट में प्यूरिन को बनाना है एक हाइपोथेटिकली डायग्राम, तो मैं ऐसे दो रिंग बना देता हूँ, लो ये दो रिंग बन गया। और अगर मैंने मान लो यहाँ पर ए लिख दिया तो इसका मतलब हो गया एडेनिन, ऐसा समझना है, सही है। ये क्या हो जाएगा, ये मेरे पास एडेनिन हो गया। दो रिंग क्यों बनाए, क्योंकि ये क्या है, प्यूरिन है बेटा, क्लियर है। उसी तरीके से अगर मान लो मुझे ग्वानिन बनाना है तो जी लिख दूंगा मैं और यहाँ पर एक और रिंग बना दूंगा, तो ये मेरा बन गया ग्वानिन, सही है, ओके। तो ये दो रिंग बन गया, ठीक है। ये आइडेंटिफिकेशन के लिए बस मैं समझने के लिए बना रहा हूँ, ठीक है, ओके। और वहीं पर अगर मैं पायरिमिडीन अगर देखूं तो पायरिमिडीन भी, अब पायरिमिडीन अपना कितना रिंग का होता है, पायरिमिडीन अपना जो होता है बेटा वो होता है सिंगल रिंग, उसमें सिंगल रिंग होते हैं, ठीक है। उसके अंदर सिक्स मेंबर ही रहते हैं, सिंगल रिंग होता है, और उसके अंदर कितने मेंबर रहते हैं बेटा, सिक्स मेंबर रहते हैं, छह मेंबर रहते हैं, सही है। आ जाओ, और उसको कैसे ध्यान रखते हैं, उसको ध्यान रखते हैं साइटोसिन से। तो मैं सी लिखूंगा और एक रिंग बनाऊंगा, ये हो जाएगा मेरे पास साइटोसिन, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होनी चाहिए। फिर मैं यू लिखूंगा, एक रिंग बनाऊंगा और यूरेसिल, ठीक है, ओके, बहुत बढ़िया। फिर मैं टी लिखूंगा, एक रिंग बनाऊंगा, क्या हो जाएगा ये, थाइमीन, ठीक है। थाइमीन को एक और नाम याद करो, बताया था मैंने, फाइव मिथाइल यूरेसिल कल दिखाया था, क्लियर है। अब सुनो, अब बेटा nucleotide बनाने के लिए हमें तीन चीजें चाहिए, एक sugar चाहिए, ठीक है, दूसरा आपको क्या चाहिए, नाइट्रोजनस बेस चाहिए, और तीसरा आपको क्या चाहिए, phosphate चाहिए, ठीक है। ये तीन चीजें जब मिल जाएंगी तो आपका nucleotide बनेगा, टी I D E, है ना। लेकिन अगर यही nucleoside आपको बनाना है तो इसको हटा दो, मतलब कि phosphate को हटा दो, sugar और नाइट्रोजनस बेस, sugar और नाइट्रोजनस बेस मिलके क्या बनाएंगे, nucleoside बनाएंगे, S I D E, nucleotide नहीं, nucleoside बनाएंगे, ठीक है। तो sugar में मान लो तुम्हारे पास है राइबोज, हम लेते हैं राइबोज को, ठीक है, क्या लेते हैं बेटा, राइबोस को, ठीक है, राइबोस शुगर को। अगर तुम राइबोस शुगर को मान लो तुमने जोड़ दिया ए से, ठीक है, दो रिंग ये बनाई है, एडेनिन प्यूरिन से जोड़ दिया ए से, ठीक है, तो क्या होगा, मान लो तुमने वही फिर से राइबोज लिया और तुमने उसको जोड़ दिया जी से, तो क्या बनेगा। तो देखो जब तुम राइबोज को ए से जोड़ोगे, ठीक है, यानी कि एडेनिन से जोड़ोगे, तो तुम्हारे पास जो कंपाउंड बनेगा वो nucleoside बनेगा और उसका नाम हो जाएगा एडिनोसिन। क्या हो जाएगा बेटा, एडिनोसिन, राइट। उसी तरीके से जी है तो यहाँ पर ग्वानोसिन हो जाएगा। देखना nomenclature आराम से समझना। अब सुनो, अगर मैं राइबोस को, राइबोस शुगर को मान लो जोड़ देता हूं सी से, ठीक है, किससे जोड़ देता हूं, सी। इस बार एक ही सर्कल बनाऊंगा। क्यों एक सर्कल बना रहा हूं, क्योंकि पायरिमिडीन लिया है मैंने, साइटोसिन लिया है। तो अगर मैं साइटोसिन से जोड़ देता हूं तो इसका बन जाता है nucleotide का नाम, nucleoside का नाम हो जाता है साइटिडीन। क्या हो जाता है बेटा, cytidine, C Y T I D I N E. जब पायरिमिडीन लेंगे तो डीन, डीन सफिक्स लगाएंगे, जब प्यूरिन लेंगे तो इन सफिक्स लगाएंगे। देख रहे हो, इन सफिक्स लगा रहे हैं, क्लियर है। और जब ये ले रहे हैं आपका पायरिमिडीन्स ले रहे हैं तो डीन सफिक्स लगा रहे हैं। फिर से अगेन लेता हूं मैं राइबोस, राइबोज लेता हूं और इसमें जोड़ देता हूं मैं यूरेसिल, राइट बेटा, यूरेसिल लगा देता हूं। तो ये मेरा क्या बन जाएगा, nucleoside यूरिडीन। ये क्या बन जाएगा, यूरिडीन। तो ये जो भी बना है मेरा, ये क्या बना है, ये बना है nucleoside. ये nucleoside के नाम है बेटा, क्लियर है। मैंने इसमें sugar और nitrogenous base जोड़ी है, phosphate अभी तो जोड़ा ही नहीं है, सही है। अच्छा चलो सर, डीऑक्सीराइबोज शुगर ले ले तो, तो ले सकते हैं, बिल्कुल ले लेते हैं। लो डीऑक्सीराइबोज डी आर, यही तो आपका सपना है ना, डॉक्टर बनना है ना। तो डी आर अगर हमने ले लिया तो इसमें अगेन हम ले लेते हैं भैया ए, ए के लिए कितनी रिंग चाहिए अपने को, दो रिंग चाहिए। तो हमारा ये क्या हो जाएगा, एडेनिन जोड़ा है डी आर के साथ, तो डीऑक्सी, ठीक है, ध्यान से देखना बेटा, डीऑक्सी एडिनोसिन, आराम से एकदम मक्खन क्लियर होना चाहिए, ठीक है। फिर से ले लिया एक sugar डीऑक्सीराइबोज वाला और उसके साथ हमने जोड़ दिया जी को, दो रिंग ले लिए, आ जाओ। तो ये क्या हो जाएगा, डीऑक्सी ग्वानिन है तो ग्वानोसिन, सही है, ठीक है। फिर अपन ने डी आर लिया और डी आर लिया और इसके साथ अब की बार जोड़ दिया मैंने फिर से साइटो, साइट, साइटोसिन, तो ये मेरे पास बन जाएगा डीऑक्सी साइटिडीन। साइटिडीन क्यों डीन लगाया मैंने, क्योंकि हमने पायरिमिडीन लिया। साइटोसिन क्या है बच्चों, साइटोसिन आपका पायरिमिडीन रिंग है, राइट, ओके ना। फिर डी आर लिया मैंने और फिर उसके बाद मैंने क्या लिया, यहां पर लिया टी। सर पिछले वाले में आपने यू लिया था राइबोस के साथ, यहां पर टी ले रहे हो, ये क्या चक्कर है, बताता हूं। तो पहले इसका नाम तो लिख देता हूं, डीऑक्सी थाइमिडीन हो जाएगा। कोई समस्या, कोई परेशानी, ये हो जाएगा डीऑक्सीथाइमिडीन। अब सुनो, देखो बेटा, राइबोज जो होते हैं वो आरएनए में पार्टिसिपेट करते हैं, आरएनए को बनाने के, राइबो न्यूक्लिक एसिड को बनाने में पार्टिसिपेट करते हैं, ठीक है। और आरएनए के अंदर थाइमीन यूज नहीं होता है, ठीक है। थाइमीन के जगह पर ये यूरिसिल, यूरासिल यूज होता है बेटा, यूरासिल। और वही अगर डीएनए में बात करें तो डीएनए में यूरासिल यूज नहीं होता है, डीएनए के अंदर थाइमीन यूज होता है। इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है, कि नोट डाल लेंगे, कि नोट डाल लेंगे, चलो नोट डलवा देता हूं कि इन आरएनए, ठीक है ना बेटा, in RNA, okay, uracil, uracil is placed, uracil is present, sorry, uracil is present at place of, ठीक है, प्लेस ऑफ थाइमीन। कोई समस्या, कोई प्रॉब्लम, इसीलिए यहां पर अपन ने यूरिडीन लिया है और यहां पर थाइमिडीन लिया है। क्लियर है, कोई दिक्कत है? तो डीऑक्सीराइबो जिसमें यूज होगा उसके अंदर डीएनए बनेगा, उससे डीएनए बनेगा, और जिसमें राइबोज यूज होगा उससे आपका आरएनए बनेगा। और अभी अपन ने जो स्ट्रक्चर बनाई है, ये मतलब जो नाम लिखा है वो किसका नाम लिखा है, nucleoside का, ठीक है। ये किसका नाम लिखा है, nucleoside का, ठीक है। लेकिन अपने को क्या बनाना है भैया, अपने को बनाना है nucleotide. तो जरा nucleoside का फॉर्मूला जरा देखते हैं कैसे कैसे जुड़ रहा है आखिर में। सर ये जो नाइट्रोजनस बेस है, नाइट्रोजनस बेस है, ये राइबोज के साथ nucleoside कैसे बना रहा है, कैसे बना रहा है, फॉर्मूला वाइज दिखा के बताओ। आ जाओ देखते हैं बच्चों। देखो अगर तुम्हें मान लो <clears throat> nucleoside बनाना है, ध्यान से समझना बच्चों, ओ, ठीक है, ये बनाया ओ और ये बनाया तुमने sugar, ठीक है, ये sugar बना दिया, ठीक है, ओके। यहां पर एक डंडी, यहाँ यहाँ डंडी, यहाँ डंडी, ये चार डंडियां लगा दी। ऊपर लगा दिया तुमने OH, नीचे H, यहाँ पर H, यहाँ पर OH, यहाँ पर H, यहाँ पर OH, सही है। और फिर तुमने लगा दिया यहाँ पर OH, CH2, CH2OH लगा दिया और यहाँ लगा दिया H, clear है। अब ये नंबरिंग कर दो, ये फर्स्ट कार्बन हो गया, ये सेकंड कार्बन हो गया, ये थर्ड कार्बन हो गया, ये फोर्थ कार्बन हो गया और ये फिफ्थ कार्बन हो गया, सही है। यहां तक कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब देखो बेटा मुझे क्या जोड़ना है, मुझे जोड़ना है नाइट्रोजनस बेस। तो नाइट्रोजनस बेस मैं लगा दूंगा तो ये पूरा कंपाउंड मेरे पास क्या कहलाएगा, ये कहलाएगा nucleoside. लेकिन यही सवाल होता है कि नाइट्रोजनस बेस आखिर में जुड़ेगा कहां से। देखो ये तो देख के मालूम चल रहा है कि ये इसके फर्स्ट कार्बन से जुड़ेगा, चाहे राइबोज हो चाहे डीऑक्सीराइबोज हो। अगर मैं मान लो ये तो मैंने राइबोज बनाया है, लेकिन अगर मैं डीऑक्सीराइबोज भी बनाता तो उसमें भी क्या फर्स्ट कार्बन से ही जुड़ता। लेकिन हमारे पास नाइट्रोजनस बेस दो तरीके के हैं बेटा, एक है प्यूरीन और एक है पायरिमिडीन, समझना ध्यान से, ठीक है। जब प्यूरीन अगर इस्तेमाल होगा तो प्यूरीन में कितने रिंग होते हैं, दो रिंग होते हैं, डबल रिंग होता है प्यूरीन के अंदर। तो जब प्यूरीन इस्तेमाल होगा तो प्यूरीन का एन नाइन्थ वाला, नाइन्थ वाला जो एंथ प्लेस है, नाइन्थ वाला, नाइन्थ प्लेस का जो नाइट्रोजन है, ठीक है, वो लिंक करेगा किसके साथ, carbon, first carbon of sugar के साथ, तब जाके बॉन्डिंग बनाएगा। क्लियर है, ठीक है। मतलब N nine link with C one of sugar, ठीक है, N nine of purine link with C one of sugar, then आपकी ये बॉन्ड बनेगी, तब जाके नाइट्रोजनस बेस प्यूरीन वाला जुड़ेगा। और अगर मान लो यही आपका पायरिमिडीन है तो आपकी लिंकिंग कैसी होगी भैया, फर्स्ट प्लेस का नाइट्रोजन नाइट्रोजनस बेस का, ठीक है, और फिर फर्स्ट प्लेस का आपका कार्बन, इन दोनों में लिंकिंग होगी, इन दोनों में बॉन्ड बनेगा, सही है, तब जाके पायरिमिडीन जुड़ेगी। अब सुनो, जब, जब मेरे पास ये आपकी बॉन्डिंग बन जाएगी, इस बॉन्ड को बोलेंगे क्या, ये वाली जो बॉन्ड बन रही है बेटा, ये वाली बॉन्ड नाइट्रोजनस बेस के बाद जुड़ने को, जुड़ने के बाद, नाइट्रोजनस बेस जुड़ने के बाद, तो ये बॉन्ड जो कहलाती है, ये कहलाती है एन ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड। क्या कहलाती है ये, एन ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड, ठीक है। कोई दिक्कत है? हाँ, कोई भी जुड़े, प्यूरीन जुड़े चाहे पायरिमिडीन जुड़े, आपकी क्या कहलाएगी, एन ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड, सही है, कोई दिक्कत है? ये आपकी एक बॉन्ड अपने पकड़ी, कोई दिक्कत, ये हमने बना दिया nucleoside बेटा, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, बहुत भाई। अब सुनो, अब जरा आते हैं थोड़ा आगे और चर्चा करते हैं, ध्यान से देखना बेटा। हमने लिया sugar ले लिया, इस बार डीऑक्सीराइबोज ले लें, आ जाओ ले लेते हैं, ले लेते हैं, चलो ये हमने ले लिया डीऑक्सीराइबोज sugar, ठीक है, ओके, ये डीऑक्सीराइबोज sugar ले बना लेते हैं अपन, ठीक है। तो डीऑक्सीराइबोज sugar के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर एच एच, ये दोनों में एच ही एच रखना पड़ेगा, ठीक है, ओके, ये एच और एच ही रखना पड़ेगा, यहाँ ओ एच, यहाँ एच, यहाँ एच और नीचे ओ एच, ठीक है। लेकिन यहाँ पर थर्ड प्लेस पर क्या रखना पड़ेगा, ओनली एच, ओ, ओ एच नहीं आएगा क्योंकि डीऑक्सीराइबोज है। फिर हम क्या करेंगे, ओ एच सी एच टू, ठीक है, ये लगा दिया अपन ने, और ये अपना नीचे क्या आ गया, एच आ गया। अब सुनो ध्यान से समझना, इससे हमने ये जोड़ दिया नाइट्रोजनस बेस, सही है, ओके, हमने क्या जोड़ दिया बेटा, नाइट्रोजनस बेस, और ये हमारी कौन सी बॉन्ड हो गई, एन ग्लाइकोसिडिक एन ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड, सही है, ओके। हमें जोड़ना है nucleotide, हमें बनाना है, ठीक है। हमें क्या बनाना है, nucleotide बनाना है। Nucleotide बनाने के लिए मुझे क्या जोड़ना पड़ेगा, phosphate. तो मेरे पास है phosphate, ठीक है। phosphate का स्ट्रक्चर ऐसा होता है, ध्यान से समझना बेटा। ये होता है OH, ये OH, फिर ये OH। अब सुनो ध्यान से समझो, एक OH मेरे पास ये रहा और एक OH मेरे पास ये रहा, ये OH है, ये OH है, भैया ये दोनों जुड़ेंगे, पानी निकलेगा तो एक बॉन्ड बनेगा। अब सुनो ध्यान से सुनना, मेरी बात को ध्यान से समझना बेटा। जब एसिड, ध्यान से समझो, कंसेप्ट बता रहा हूं, एसिड और अल्कोहल के बीच में जब बॉन्ड बनता है तो क्या बनता है, ईस्टर बॉन्ड बनता है, सही है। और जब एसिड और एसिड के बीच में जब बॉन्ड बनता है तो एनहाइड्राइड बनता है, एनहाइड्राइड बॉन्ड बनता है, सही है। कोई दिक्कत है? देखो बेटा, यहां पर ईस्टर बॉन्ड टूटेगा उतनी एनर्जी आपकी नहीं निकलेगी, एनर्जी नहीं निकलेगी, लेकिन एनहाइड्राइड बॉन्ड जब टूटेगा तो एनर्जी अच्छी खासी निकलेगी, ठीक है ना। अब सुनो ध्यान से समझना, ये क्या है बच्चों, ये है आपका अल्कोहल, अल्कोहल, ये सी एच टू ओ एच वाला जो OH है ये अल्कोहल है, बट ये phosphate के साथ जो आपका है, फॉस्फोरिक एसिड में जो OH है ये एसिड है, ये अल्कोहल नहीं है, क्योंकि H प्लस लूज कर देगा, सही है। तो जब एसिड और अल्कोहल में बॉन्ड बनेगा तो ये बॉन्डिंग क्या कहलाएगी आपकी, यहां पर ये जो बॉन्डिंग कहलाएगी, यहां पर जो बॉन्ड बनेगा वो कौन सा बॉन्ड बनेगा बेटा, यहां पर जो बॉन्ड बनेगा वो बनेगा फॉस्फो ईस्टर, ये फॉस्फो ईस्टर बॉन्ड बनेगा, सही है। आ जाओ, अगर मुझे मान लो और जोड़ने हैं phosphate, P O H, O H, double bond O और ये OH, ठीक है। मुझे इस OH को इस OH के साथ जोड़ना है, भैया पानी निकल जाएगा तो ये बॉन्ड बन जाएगा। लेकिन जरा देखो ये भी एसिड है और ये भी क्या है, एसिड, और इस बार कौन सा बॉन्ड बनेगा, ये इस बार बनेगा एनहाइड्राइड बॉन्ड। अब phosphate का बन रहा है तो फॉस्फो एनहाइड्राइड बनेगा, क्या बनेगा बच्चों, फॉस्फो एनहाइड्राइड बन जाएगा। थोड़ी सी राइटिंग संभालना बेटा, राइटिंग मेरी घटिया है, है ना, जल्दी जल्दी थोड़ा लिखता हूँ और इतना टफ सिचुएशन में आपका वीडियो रिकॉर्ड करता हूँ तो इसमें राइटिंग ख़राब हो भी जाती है, है ना। तो लेकिन नॉलेज बड़ा ही मस्त दूंगा, ठीक है। आप थोड़ी अपनी पिक्सल बढ़ा लेना वीडियो देखते समय, तो इससे आपको फ़ायदा मिलेगा। तो मेरा समझो, बात समझो मैं क्या बोल रहा हूँ, ध्यान से समझना बेटा। आ जाओ एक थोड़ा, ये तो रफ मैंने अभी बताया कैसे, एक बार थोड़ा क्लियर स्ट्रक्चर बना के दिखाते हैं आपको पूरी nucleotide का, तो कैसे बनाएंगे। आ जाओ इस बार, चलो इस बार राइबोज ही ले लेते हैं। आ जाओ, देखो ये मैं पेंटोज शुगर बना रहा हूं, ठीक है, फ्यूरान रिंग, ओके, चार डंडियां लगा दी और यहां पर ये लिखा सी एच टू और ये लिखा, ये मैं ओ एच, ओ एच अभी नहीं बनाऊंगा, ठीक है, क्योंकि मुझे जोड़ना है ना, बाद में बताऊंगा। O H, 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 O H, H, O H, इस बार राइबोज बना रहा हूं और नीचे क्या हो जाएगा एच। इससे मेरे पास मान लो लेट से मैंने, आ, लेट से मैंने यहाँ पर जोड़ दिया है फर्स्ट कार्बन से, क्या मैंने जोड़ दिया यहाँ पर आपका ये ओ एच हट जाएगा और जुड़ जाएगा क्या यहाँ पर ग्वानोसिन, मैंने ग्वानो, ग्वानिन जोड़ दिया, मैंने क्या जोड़ दिया, ग्वानिन जोड़ दिया। और ग्वानिन जोड़ूंगा तो कितने रिंग लूंगा, दो रिंग लूंगा, सही है, ओके, ध्यान से समझना बेटा। और इतना स्ट्रक्चर जो है मेरा, ये स्ट्रक्चर, ये मेरा क्या कहलाया जाएगा, ये मेरा कहला जाएगा ग्वानोसिन कहला जाएगा। कोई दिक्कत है? ग्वानोसिन इज अ nucleoside. तो अभी अपन ने nucleoside बनाया, हमको बनाना है nucleotide, हमें जोड़ना है phosphate. तो ला phosphate को जोड़ते हैं। देखो phosphate अपने पास क्या है, ये है, ठीक है, डबल बॉन्ड ओ और ये रहा ओ एच, यहां पर लगा दिया, एक और ओ एच रहता है यहां पर। अब सुनो मैं क्या कर रहा हूं, ये मैंने ऐसे बनाया, ये जो बॉन्डिंग हुई है मेरे पास, ये कौन सी हुई है, फॉस्फो ईस्टर बॉन्ड। फिर मैं दूसरा phosphate जोड़ता हूं, आ जाओ देखो, फिर उसी तरीके से मैं तीसरा phosphate जोड़ता हूं, ये देखो, सही है, तीसरा phosphate जोड़ता हूं, तीन phosphate मैंने जोड़ दिए। अब सुनो ध्यान से समझो, ये वाली जो बॉन्ड बनी ये फॉस्फो ईस्टर बॉन्ड बनी, ये वाली जो बॉन्डिंग बनी ये आपकी फॉस्फो एनहाइड्राइड बॉन्ड बनी, ये वाली जो बॉन्ड बनी ये फॉस्फो एनहाइड्राइड बॉन्ड बनी, सही है, ओके। अगर मैं नंबर वन इसको डाल देता हूँ, नंबर टू इसको डाल देता हूँ, नंबर थ्री इसको डाल देता हूँ, तो नंबर वन बॉन्ड कौन सी बनी है, वन बॉन्ड बनी है आपकी, नंबर वन बॉन्ड बनी है फॉस्फो, क्या बना है बेटा, फॉस्फो ईस्टर बना है। नंबर टू बॉन्ड क्या बना है बेटा, नंबर टू बॉन्ड आपका ये वाला, ये वाला बॉन्ड कौन सा बना है, ये वाला बॉन्ड, ये वाला बॉन्ड बना है आपका फॉस्फो, फॉस्फो एनहाइड्राइड, एनहाइड्राइड, इसमें एस छूट गया था देखो। तीसरा ये भी क्या बना है, थर्ड वाला भी मेरे पास अगेन फॉस्फो एनहाइड्राइड बना है, है ना, ओके, ध्यान से समझो। अब देखो बेटा, जब मैं nucleoside से एक phosphate जोड़ देता हूं, इस ग्वानोसिन से एक phosphate जोड़ देता हूं, तो मेरे पास बनता है ग्वानोसिन मोनोफॉस्फेट, phosphate. कोई दिक्कत है? ये मेरे पास शॉर्ट में क्या कहला जाएगा, जीएमपी। अच्छा, अगर मैं nucleoside यानी कि ग्वानोसिन से यहां पर अगर मैं मान लो दो phosphate जोड़ सकता हूं, तो यहां पर मैं दो phosphate जब जोड़ देता हूं तो मेरे पास बनता है ग्वानोसिन डाई phosphate, राइट बेटा, फॉस फॉस डाई फॉस्फेट, हाँ। और ये मेरे पास फुल फॉर्म हो जाता है जीडीपी। जीडीपी का मतलब यहाँ पर guanosine diphosphate, gross domestic domestic product मत बोल देना, सही है। अब जब यही मैं तीन phosphate जोड़ देता हूं तो ये मेरे पास बन जाता है ग्वानोसिन ट्राइफॉस्फेट जीटीपी, ठीक है। अगर मान लो यहां पर एडेनिन रहता तो ये क्या हो जाता, एडिनोसिन हो जाता। ये क्या हो जाता, एडिनोसिन। जब एक phosphate जोड़ता तो एडिनोसिन मोनोफॉस्फेट, जब दो जोड़ता तो एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, यानी कि और तीन phosphate जोड़ता तो एटीपी हो जाता, ठीक है। बात समझ में आ रही है? तो ऐसे ही आप सारे न्यूक्लियोस सारे प्यूरिन्स को और पायरिमिडीन्स को रख के घर पर प्रैक्टिस कर सकते हो। मैं एक एग्जाम्पल के तौर पर यहाँ पर मैंने आपको बता दिया है, सही है, कोई दिक्कत है? ये मेरे हिसाब से मेन स्ट्रक्चर आपको ये समझ में आई होगी। क्लियर है बच्चों, कोई दिक्कत है? मतलब समझो हमने किया क्या है बेटा, ध्यान समझना। हमारे पास है, ध्यान से देखो, फिर से देखो, एक रफ यहां पर है अपने पास, ठीक है, यहां पर है अपने पास, मान लो मैंने दे दिया राइबोस sugar, ठीक है, और राइबोस sugar से मैंने क्या जोड़ा, मैंने जोड़ा नाइट्रोजनस बेस, ठीक है। नाइट्रोजनस बेस नहीं, ऐसे नहीं लेते हैं हम, कोई नाम ही ले लेते हैं, ठीक है। मान लो मैंने ले लिया, आ, चलो ए इस बार ले लेते हैं। ए में कितनी रिंग होगी बेटा, दो रिंग होती है, ठीक है। तो ये जो बॉन्ड बनी है, ये जो बॉन्ड बनी है, ये वाली बॉन्ड जो बनी है, ये आपकी बॉन्ड क्या कहलाएगी, ये बॉन्ड कहलाएगी आपकी एन ग्लाइकोसिडिक, सही है, ओके। अच्छा, ये मेरे पास nucleoside बन गया, यानी कि एडिनोसिन बन गया, सही है। और इसी के साथ मैंने क्या जोड़ दिया, मैंने जोड़ दिया phosphate, सही है। फिर मैंने जोड़ दिया अगला phosphate, फिर मैंने जोड़ दिया अगला phosphate. तो यहां पर जो मेरे पास ये वाली बॉन्ड बनी है, ये बॉन्ड कहलाएगी मेरी फॉस्फो फॉस्फो ईस्टर, ईस्टर। बाकी ये वाली बॉन्ड और ये वाली बॉन्ड, ये वाली मेरे पास कहलाएंगी फॉस्फो, ठीक है, स्पेलिंग देख लेना, फॉस्फो एनहाइड्राइड, सही है, ओके, फॉस्फो एनहाइड्राइड बेटा, ये दोनों बॉन्ड फॉस्फो एनहाइड्राइड कहलाएंगी। और जब फॉस्फो एनहाइड्राइड बॉन्ड टूटती है तो एटीपी आपका मतलब एनर्जी निकलता है, सही है, कोई दिक्कत है? ओके, एनर्जी निकलता है, कोई प्रॉब्लम है ना। अब सुनो ध्यान से, ध्यान से देखना, ध्यान से एकदम। तो देखो, अगर मैं मान लो एक phosphate जोड़ता हूं इस एडिनोसिन में, तो मेरे पास ये बन गया A M P, adenosine monophosphate. अगर मैं दो phosphate जोड़ता हूं तो मेरे पास बन गया ए D P, adenosine diphosphate. अगर मैं तीनों phosphate जोड़ देता हूं तो मेरे पास बन जाता है A T P, adenosine triphosphate. Clear है? कुछ लोगों को तो अभी जाके क्लियर होगा कि भाई अभी जाके मतलब क्लियर हुआ होगा रियल में कि अच्छा ये है, ऐसे एनर्जी निकलती है, ठीक है, आधी जनता को, ठीक है। तो समझ में आई होगी मेरे हिसाब से चीज़ें आपको, ठीक है, कोई दिक्कत है तो अब देखो ध्यान से, आ, मेरा कहना ये है कि आ, जरा हम देखते हैं कि अगर मान लो मैं कुछ ऐसा करता हूँ कि आपके लिए मैं ऐसा कर देता हूँ, एक चार्ट बना देता हूँ जिसमें आप आसानी से सब कुछ देख सकोगे भाई, सारा कुछ पहचान सकोगे, ठीक है। ध्यान से देखना, मैं देखता हूँ, मैं लेता हूँ राइबोज, ध्यान से देखो बच्चों, राइबोज लेता हूँ और राइबोज के साथ मैं मान लो add a nitrogenous base, A यानी एडिनिन नाइट्रोजनस बेस मिलाता हूं, तो मेरे पास nucleoside क्या बनेगा, एडिनोसिन बनेगा, ठीक है, एडिनोसिन बनेगा। उसी तरीके से और nucleotide क्या क्या बन सकते हैं मेरे पास, ए एम पी बन सकता है, ए डी पी बन सकता है, ए टी पी बन सकता है। अगर मान लो मेरे पास नाइट्रोजनस बेस बेटा जी है, ठीक है, तो मेरे पास ये ग्वानोसिन हो जाएगा, ठीक है, और यहाँ पर जी एम पी बन सकता है, जी डी पी बन सकता है, जी टी पी बन सकता है, ठीक है। अगर यही मान लो सी है तो ये मेरे पास साइटिडीन हो जाएगा। साइटिडीन क्यों? क्योंकि पायरिमिडीन रिंग है, डीन इसलिए आया, ठीक है। तो ये मेरे पास सी एम पी हो जाएगा, ये मेरे पास सी डी पी हो जाएगा, ये मेरे पास सी टी पी हो जाएगा। इसी तरीके से यू अगर लगा दो तो लिख सकते हो यू का, ये क्या हो जाएगा, यूरिडीन हो सकता है, और फिर ये क्या हो जाएगा यहाँ पर यू एम पी हो सकता है, यू डी पी हो सकता है, यू टी पी तक हो सकता है, सही है। यहां पर मैंने ये लिया sugar, sugar कौन सी थी, राइबोस, और ये क्या था, ये था नाइट्रोजनस बेस, ये था nucleoside, देखो ध्यान से, ठीक है, ये था nucleoside, और ये क्या है, ये सारे हैं nucleotide, ये क्या है, nucleotide. बोलो सही है, कोई दिक्कत कोई समस्या नहीं होनी चाहिए बच्चों, ठीक है, ओके। फिर अगर मान लो यही मैं डीऑक्सीराइबोज ले लेता हूं, डीऑक्सीराइबोज ले लेता हूं बेटा, ठीक है, और फिर से मैं ले लेता हूं ए जी सी, लेकिन इस बार यू लूंगा क्या, ना यू नहीं लूंगा, क्यों, क्योंकि भैया आरएनए में, समझ रहे हो ना, आरएनए में आपका यूरेसिल आता है और डीएनए में क्या आता है, थाइमीन आता है, सही है। तो डीएनए डीऑक्सीराइबोज मतलब डीएनए, अपन इस इन सबको डीएनए में यूज करेंगे, ठीक है। तो भैया क्यों यूरेसिल नहीं यहाँ पर, सही है, आ जाओ। तो ये क्या हो जाएगा बेटा, डीऑक्सी, अब बस सब सब कुछ वही होगा, बस आगे आगे क्या लगा देना है यहाँ पर, डीऑक्सी लगा देना है, ठीक है। डीऑक्सी एक करके बता देता हूं, बाकी आप खुद से करोगे, प्रैक्टिस करना।
डीऑक्सी एडिनोसिन, यहाँ पर लिखूंगा डी ए एम पी, यहाँ पर डी ए डी पी, यहाँ पर डी ए टी पी। अब इसका लिखोगे तो डीऑक्सीग्वानोसिन हो जाएगा, डीऑक्सीग्वानोसिन हो जाएगा, फिर डी जी एम पी हो जाएगा, डी जी डी पी हो जाएगा, फिर जी डी जी टी पी हो जाएगा। सब कर सकते हो आराम से, कोई समस्या कोई प्रॉब्लम। ये बेटा हमारा आज का लेक्चर यहाँ पर हम समाप्त करते हैं। आज हमने nomenclature न्यूक्लिक एसिड की, nucleotide की और nucleoside की, सॉरी हमने क्या देखा बेटा, आज हमने पूरा टोटल अगर हमने देखा तो हमने nomenclature समझा, nomenclature समझा, ठीक है, nomenclature of nucleoside, nucleoside and nucleotide, ध्यान से समझ रहे हो। तो आज जो नोट्स बना रहे हो उसकी हेडिंग क्या लिखोगे तुम, यही लिखना, ठीक है। चलो मैं लिख ही देता हूं यहाँ पर। ये जो पूरा हमारा लेक्चर था, लेक्चर नंबर थर्ड का नाम क्या था बेटा, लेक्चर नंबर थर्ड का नाम था nomenclature, ठीक है, nomenclature of nucleoside and nucleotide, इस पर हमने फोकस किया, सही है। अब नेक्स्ट लेक्चर में हम क्या करेंगे, नेक्स्ट लेक्चर में हम nucleoside को, सॉरी दो nucleotide को अब हम जोड़ेंगे, मतलब एक अब nucleotide मॉलिक्यूल तो हमने देख लिया, अब हम इससे पॉलीन्यूक्लियोटाइड बनाना सीखेंगे, ठीक है, कोई दिक्कत है। Nucleotide, बहुत से nucleotide को जोड़ेंगे, क्लियर है, उसको देखेंगे भाई, तभी तो अपनी चैन बनेगी, ठीक है, ओके। क्योंकि हमारा मेन मकसद क्या था, हमारा मेन मकसद तो पॉलीन्यूक्लियोटाइड को ही समझना था, ठीक है, ओके। तो nucleotide हम सीख गए, अब न्यू बहुत सारे nucleotide लेते हैं और उसको जोड़ते हैं, ठीक है, नेक्स्ट क्लास में। चलो बेटा मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए शुभ रात्रि, ओके, टाटा, बाय बाय, आदाब, सत श्री अकाल। चलो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में बच्चों।